दोस्तों, आज की इस video में हम लोग जानेंगे कि जैसे यह हमारा fuse होता है, इस fuse में फ्यूजिग इंडीकेटर जो लगा हुआ होता है वह कहाँ होता है और हम कैसे पहचानेंगे कि fuse हमारा उड़ गया है। तो आइए जान लेते हैं। देखिए, यह सुविधा केवल और केवल hrc fuse में ही होती है। बाकी बहुत सारे fuse होते हैं, किटकैट fuse होता है और बहुत सारे प्रकार के fuse हमारे होते हैं। जो हमारे घरों में जो इलेक्ट्रिसिटी आती है उससे हमारे घर के सारे उपकरणों को सुरक्षित करने के लिए ये fuse यूज में आते हैं, ये सुरक्षा प्रदान करते हैं। लेकिन जो इंडिकेशन है, जो हमारा किटकैट fuse है, यह आप देख करके नहीं बता सकते हैं कि हमारा ये fuse उड़ गया है। लेकिन केवल और केवल hrc fuse ही एक ऐसा fuse होता है जो हम देख करके ही बता सकते हैं कि यह fuse हमारा उड़ गया है। कैसे? देखिए, यह हमारा hrc fuse के पीछे यहां पर देखिए, यह एक रेड कलर का एक इंडिकेशन बना हुआ है। अलग अलग प्रकार के hrc फ्यूजों में अलग अलग प्रकार का इंडिकेशन बना हुआ होता है। कुछ हमारे hrc fuse इस तरह से आयताकार में होते हैं, कुछ इस तरह से गोल होते हैं, अलग अलग प्रकार के हमारे hrc fuse होते हैं। तो कुछ hrc फ्यूजों में अलग प्रकार से, कुछ hrc फ्यूजों में अलग प्रकार से जो फ्यूजिग इंडीकेटर लगा हुआ होता है। क्या होता है कि जब हमारा ये fuse अभी वर्तमान स्थिति में हमारा सही है, जैसे ही हमारा fuse ओपन हो जाएगा, यह जो indicator है या जो हमारा रेड कलर का यह एक मोती टाइप में आप देख रहे हैं, यह बाहर आ जाएगा। इससे आप देख करके ही जान सकते हैं, क्योंकि जो हमारा fuse होता है वो कुछ इस तरह से ही जो, जो हमारा एसएफयू होता है उसमें इस तरह से फिट होता है। और indicator को आप इसको, ये जैसे ही बाहर निकलेगा या ये लूज हो जाएगा या कुल मिला करके जितना ये टाइट है इस समय एकदम आराम से एकदम लगा हुआ है अच्छी अच्छी तरह से, या यहाँ पर इस तरह से नहीं होगा, कुछ ना कुछ ये लूज हो जाएगा, निकल जाएगा बाहर। तो आप तुरंत देख करके जान सकते हैं कि जो हमारा fuse है वह ओपन हो गया है। तो आप उस fuse को बदल दें। क्यों? क्योंकि क्या होता है कि जैसे थ्री फेस की यदि हमारी सप्लाई है तो उसमें कोई एक फेस हमारा ओपन हो गया तो दो फेस से कुछ चीज़ें आपकी चलती रहेंगी, क्योंकि बहुत सी चीज़ें होती हैं जो एक फेस पर कुछ लोड होगा, दूसरे फेस पर कुछ लोड होगा, तीसरे फेस पर कुछ लोड होगा। तो दो फेस तो आपके सही ही है ना, तो तीसरा फेस मान लीजिए आपका ओपन हो गया है, fuse इसका ओपन हो गया है, तो यहाँ पर क्या होगा कि आप वहां पर ट्रेस करते रहेंगे तो परेशान होंगे। यहाँ पर यदि आप इस तरह का fuse आपका लगा हुआ है तो आप देख करके ही जान जाएंगे कि आपका fuse ओपन हो गया है और आप सिर्फ इस fuse को बदल देंगे, जिससे आपकी पूरी circuit हेल्दी हो जाएगी। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह चीज़ क्लियर हो गई होगी कि यह indicator क्यों लगा हुआ होता है और इसकी क्या ज़रूरत होती है, अगर यह लूज हो जाए तो हमें क्या समझ लेना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह चीज़ क्लियर हो गई होगी। यदि आपसे इंटरव्यू में यह चीज़ कभी आपसे पूछी जाती है या आपके सामने यह fuse इस तरह से रख दिया जाता है और पूछा जाए कि आपसे fuse इस तरह से आपके सामने रख दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि यह fuse ओपन हो गया है, आप देख करके ही कैसे बता पाएंगे। तो आप बता सकते हैं कि इसमें जो यह फ्यूजिग इंडीकेटर लगा हुआ होता है, इससे हम देख करके बता देंगे कि हमारा fuse जो है वह ओपन हो गया है। तो video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे उनको भी कभी भी इंटरव्यू में इस तरह से कोई प्रश्न पूछा जाता है तो आसानी से जवाब दे पाएँ। तो मिलते हैं नए video में। नमस्कार दोस्तों।